नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको मैं जानकारी देने वाला हूँ pantop 40 tablet और pantocid DSR tablet में अंतर में कि कौन सी tablet कब लेना है, इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आज चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो पहले नंबर पर बात कर लेते हैं pantop 40 tablet के बारे में, जिसमें रहता है पेंटोप्राजोल गैस्ट्रोरेजिस्टेंट फोर्टी एम जी। ये tablet हल्का फुल्का यानी कि छोटा छोटा स्तर पर गैस बन रहा है तो उस कंडीशन में गैस को ठीक करने के लिए दिया जाता है। यानी कि हल्का फुल्का गैस बन रहा है तो pantop 40 tablet का इस्तेमाल किया जाता है, या किसी एंटीबायोटिक tablet के साथ डॉक्टर इस tablet को देते हैं ताकि गैस ना बने। खाली पेट इस tablet को लेने की सलाह देते हैं, लेकिन अगर किसी व्यक्ति को गैस बन रहा है तो खाना खाने के बाद भी इस tablet को ले सकते हैं। अब चलिए जानते हैं pantocid DSR tablet के बारे में। तो pantocid DSR में pantoprazole forty M G, domperidone बीस एम जी tablet रहता है, जो कि जटिल गैस को ठीक करने के लिए दिया जाता है। यानी कि जब pantop 40 tablet से गैस नहीं ठीक होता है तो उस कंडीशन में pantocid DSR tablet का प्रयोग किया जाता है, जो कि अगर कोई पेशेंट को गैस के साथ साथ उल्टी हो रहा है या चक्कर आ रहा है तो उसको भी ठीक करता है, जिसमें pantocid DSR में गैस के साथ साथ उल्टी का भी दवाई मिलाया जाता है। ये ज़्यादा जटिल गैस को ठीक करने में के लिए दिया जाता है, यानी कि गंभीर गैस यानी ज़्यादा गैस बन रहा है तो उस कंडीशन में pantocid DSR tablet के प्रयोग किया जाते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो pantop 40 या pantocid DSR tablet gas का है, इसके ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट नहीं देखे गए हैं, लेकिन आपको हल्का फुल्का साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, उल्टी होना यही सब हो सकते हैं। pantocid DSR tablet और pantop 40 tablet को खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले ले सकते हैं, इसे कोई दिक्कत नहीं होता है। या आप खाली पेट ले इस tablet का इस्तेमाल कर सकते हैं या खाना खाने के बाद इस tablet का इस्तेमाल कर सकते हैं। एडल्ट में इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखता है। और इस tablet को साइड इफ़ेक्ट भी बहुत कम आता है। नॉर्मल कंडीशन में पेट जलना, छोटा मोटा उल्टी होना, उल्टी तो नहीं होता है, ये साइड इफ़ेक्ट हो सकता है।